जस्ट इमेजिन आप एक पेंट खरीदने गए हैं और आपने उस पेंट को देखा, पसंद किया, उसका स्टफ़ आपको अच्छा लगा, आप उसको ख़रीदना चाह रहे हैं, लेकिन सडनली सेल्समैन की आवाज़ आती है, भाई साहब ये आपका साइज़ नहीं है, आपके साइज़ से बड़ा साइज़ भी पड़ा है, आपके साइज़ से छोटा साइज़ भी पड़ा है। तो यकीन करें आप पर बड़ी बुरी बीतेगी कि यार ये क्या हुआ मेरे साथ, मुझसे बड़े साइज़ का article भी मौजूद है, मुझसे छोटे साइज़ का article भी मौजूद है, सिर्फ मेरे साइज़ का article ही क्यों मौजूद नहीं है। एग्जैक्टली ये सिचुएशन गूगल की होती होगी जब वो देखता होगा कि यार इतना मज़े का कंटेंट आपने लिखा हुआ है, लेकिन इसके अंदर वो एंकर्स, वो चीज़ें नहीं हैं जिनके जिनके ज़रिए मैं इसको पिकअप करके अपने सर्च इंजन पे शो करूँगा कि भाई देखो इस बंदे ने क्या बला लिख दी है। तो आज की वीडियो में हम यही देखेंगे हमें article को प्रॉपरली स्ट्रक्चर एक्चुअली करना कैसे है जो हम गूगल के ऊपर कहीं पर रैंक कर सकें। तो देखते हैं। तो हम बात करेंगे सबसे पहले अपने article के हैव्स पर। मस्ट हैव्स, ऐसी चीज़ें जो हमें लाजमी हम अपने article के स्ट्रक्चर में ऐड करनी है। उसके बाद हम इसकी दूसरी चीज़ों के ऊपर चलेंगे कि हमको इसके स्ट्रक्चर को मज़ीद ज़्यादा एलेबोरेट कैसे करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो है हैव्स, तो आप लोगों को अंडरस्टैंड कर लेना चाहिए सबसे पहले। तो मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा कि मैं कौन-कौन सी चीज़ें यूज़ कर रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ एक हेडलाइन की प्लगइन जो मैंने इंस्टॉल की है अपने क्रोम के अंदर। दूसरे नंबर पर मैं यूज़ कर रहा हूँ ग्रामरली। तीसरे नंबर पर मैं यूज़ कर रहा हूँ योस्ट की प्रीमियम प्लगइन। अगर ये तीनों चीज़ें फ्री में भी अवेलेबल हैं, इनके फ्री अकाउंट्स अवेलेबल हैं, सिर्फ ये, ये है कि फ्री में सिक्सटी सेवेंटी परसेंट ये आपका काम कर देंगी, और अगर आप बिगनर हैं तो दैट इज़ इनफ, ठीक है। और अगर आपकी वेबसाइट चल रही है और आपके आर्टिकल्स चल रहे हैं तो आप इन चीज़ों को ख़रीद भी सकते हैं। तो हेडलाइन की प्लगइन कैसे काम करती है, ये इससे मैंने कैसे काम लिया, इसके बारे में एक प्रॉपर वीडियो मौजूद है जिसका लिंक मैं नीचे कमेंट्स में भी दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी दूंगा। आप उस वीडियो को अंडरस्टैंड कर लें, आपको पता लग जाएगा कि हमें एक्चुअली टाइटल देना कैसे है और टाइटल के बारे में किन चीज़ों का ख्याल रखना है। दूसरी है ग्रामरली के मतलब, ग्रामरली को कैसे आपने क्रोम के अंदर इंस्टॉल करना है, इस एक्सटेंशन को, इससे कैसे काम लेना है, इसके बारे में भी एक वीडियो बनी हुई है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दूंगा और साथ कमेंट सेक्शन में भी वो ऐड होगा। थर्ड है योस्ट की प्रीमियम प्लगइन को कैसे आपने इस्तेमाल करना है, इसके बारे में भी एक डिटेल्ड वीडियो मौजूद है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर मौजूद होगा। तो सबसे पहले मैंने जो अपना टाइटल ऐड करना है वो ये मेरा टाइटल ऊपर गिवन है, ये वही टाइटल है जो मेरी आज की यूट्यूब की वीडियो का टाइटल होगा। तो इस टाइटल के बारे में जब मैंने, ये एक्चुअली जो मेरी हेडलाइन स्टूडियो की एक्सटेंशन है, ये मुझे उसके हेडलाइन का स्कोर यानी उसकी रीडेबिलिटी और उसकी SEO का स्कोर बताती है, search engine optimization के कितने अच्छे तरीके से सर्च इंजन इसको ऊपर उठा सकता है। तो हेडलाइन का स्कोर और ये दोनों चीज़ें मैंने सिर्फ दिखाने के लिए रखा है कि ये इतनी हाईएस्ट तक भी अचीव की जा सकती हैं कि हेडलाइन का स्कोर, SEO का स्कोर हम 94% तक भी अचीव कर सकते हैं। तो अगर मैं सपोज़ यहाँ पर कोई काम करना चाह रहा हूँ, फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखें टाइटल, आपको टाइटल लिखने से पहले या लिखने के बाद, फर्स्ट ऑफ ऑल तो टाइटल लिखने से पहले आपको रिसर्च करनी चाहिए, ठीक है। वो रिसर्च आपने कैसे करनी है मैं भी आपको वो भी जो फर्स्ट ऑफ ऑल हम डिस्कस कर रहे हैं अपने मस्ट हैव्स जो हमने करने ही करने हैं। इसके बाद रिसर्च कैसे करनी है वो भी इसी की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आगे जाके, ठीक है। तो सबसे पहले आपने अपना टाइटल सेलेक्ट कर लिया, उसका हेडलाइन स्टूडियो से जाके आपने उसका स्कोर चेक कर लिया। ये इन दोनों में हमेशा ट्रेड ऑफ होता है। हेडलाइंस का स्कोर अगर ज़्यादा होगा तो मुमकिन है SEO का स्कोर कम हो। ये आ, कम चांसेस होते हैं कि दोनों का स्कोर हाईएस्ट पीक पे आपको मिले। उसके बाद you have to सम, मैं यहाँ पर कुछ चीज़ें यहाँ से टेक्स्ट कॉपी कर रहा हूँ, डमी टेक्स्ट, ठीक है। तो आपने उसके बाद यहाँ पर क्या चीज़ ऐड करनी है, अपना टेक्स्ट ऐड करना है, ठीक है। ये जो टेक्स्ट, जो आपका टेक्स्ट यहाँ पर ऐड हुआ है, ये आपका इंट्रोडक्शन टेक्स्ट है। इंट्रोडक्शन आपने लाजमी तौर पर देना है, ये बात अपने जहन में रखें। कोई भी हेडिंग देने से पहले आपने अपना इंट्रोडक्शन देना है, वो चार पाँच छः लाइनों का हो सकता है। अच्छा, अब आपने इंट्रोडक्शन में क्या लिखना है? आपने इंट्रोडक्शन के अंदर वो लिखना है जिससे यूज़र आपके कंटेंट के ऊपर, आपके article के ऊपर, आप वो चाहे article जिस चीज़ के बारे में भी लिख रहे हैं, अगर वो एफिलिएट मार्केटिंग का है, आपको चीज़ प्रोडक्ट बेचने की कोशिश कर रहे हैं, अगर वो news article है, आपको ख़बर देने की कोशिश कर रहे हैं, अगर वो किसी चीज़ का कंपैरेटिव article है, कंपैरिजन किया है किसी चीज़ का आपने, उसके ऊपर भी रूल सिमिलर चलेंगे। आपको इंट्रोडक्शन के अंदर अपना मेन जो आपका प्राइमरी कीवर्ड है, जिसको आपने यहाँ पर लिखा है, जैसे ये है, ये मेरा प्राइमरी कीवर्ड है अभी, इसको आपने लाजमी तौर पर अपने article के इंट्रोडक्शन के अंदर रिपीट करना है। कम अज़ कम एक बार तो आपने लाजमी रिपीट करना है। ये बात पल्ले से बांध लें, इसको आपने लाजमी रिपीट करना है, क्योंकि क्रॉलर जब आपका article पढ़ना स्टार्ट करेगा, यानी कि जब गूगल आपका article पढ़ना या गूगल के बॉट्स जब आपके article के ऊपर आएंगे, तो उनको लगेगा कि ये इस आपके article के अंदर रेलेवेंट डाटा मौजूद है और उसको मज़ीद पढ़ेंगे, ठीक है। अदरवाइज़ यहाँ से तो ये शक पैदा हो जाएगा ना कि यार आप तो अपने जो कीवर्ड दिया उससे रिलेटेड तो बात अभी तक आपको कर ही नहीं रहे हैं। जब आप अपना article का इंट्रोडक्शन दे चुके हैं, जिसमें आपने अपना कीवर्ड यूज़ कर लिया है, तो उसके बाद आपको एक हेडिंग इस्तेमाल करनी है। एक बात ज़हन में रखें, ये जो ऊपर वाला आपका टाइटल है यूजुअली ये फर्स्ट हेडिंग के तौर पर डील किया जाता है, लेकिन बेटर ये है कि आप यहाँ पर हेडिंग एक अच्छी सी डाल लें। सपोज that मैं यहाँ पर हेडिंग वन ही लिख देता हूँ। ये हेडिंग वन आपकी रियल में भी हेडिंग वन ही होगी, आई मीन कि यहाँ से ये हेडिंग वन ही सिलेक्ट कीजिए आप, ठीक है। इसके नीचे आप चीज़ों को दोबारा से लिख सकते हैं। मैं दोबारा से ये पेस्ट कर लेता हूँ, इतना टेक्स्ट उठा के यहाँ से यहाँ पर मैं पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। ये आपका हो गया। अब इसके बाद you have to divide it in further headings. Suppose that heading one आपने दी, हेडिंग वन के बाद थोड़ा सा उस हेडिंग का इंट्रोडक्शन, फिर हेडिंग टू। जैसे सपोज मैं बता रहा हूँ, अगर मैं पेस्टिसाइड्स के बारे में बता रहा हूँ, कुछ ऐसी मेडिसिन जो पेस्ट के लिए हैं, तो उसके बारे में मैं सबसे पहले यहाँ पर लिखूंगा what are pesticides, यहाँ पर उसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन, फिर पेस्टिसाइड्स किस फसल के लिए कौन सा अच्छा है। सपोज that मैं कहूँ यहाँ पर कॉटन क्रॉप्स के लिए कौन से हैं, फिर इसी तरह मैं यहाँ पर कॉर्न के लिए कौन से हैं, और यहाँ पर आगे मैं बातें चलाऊँ तो यहाँ पर मैं एक और हेडिंग लिखूंगा जिसको मैं हेडिंग टू बोलता हूँ।
ये मेरी हेडिंग टू है। अच्छा, अब एक और बात मैं आपको बताऊं, यहाँ पर आपको, आपको पता होना चाहिए, अगर आप article ऐसा लिखना चाह रहे हैं, ऐस-, उसका स्ट्रक्चर ऐसा बना रहे, बनाना चाह रहे हैं जो SEO में आप चाहते हैं कि ऑप्टिमाइज्ड हो, तो उसके लिए आपको ये बात ज़हन में रखनी होगी कि एक्चुअली ये हेडिंग्स जो हैं ये कोई ऐसा किरदार अदा नहीं करती हैं आपकी SEO के अंदर। ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि आपकी हेडिंग्स जो हैं वो यूज़र को ज़्यादा देर रोकने में मदद करती हैं। देखें, अगर आप बोरिंग 2000 वर्ड्स का article लिख रहे हैं तो 2000 वर्ड कंटिन्यूस लिखेंगे तो वो बोरिंग होगा। कोई भी आ-, आपका जो रीडर है वो इतनी देर आपकी website के ऊपर जो टिका रहे आपके article पर, ये ज़रूरी नहीं है। इसलिए अपने article को हेडिंग्स में डिवाइड लाजमी करें। उसके बाद अपने आर्टिकल्स के अंदर आप लाजमी लाजमी और लाजमी तौर पर जो दूसरा काम करें वो क्वेश्चंस बनाएं। क्वेश्चन से यूज़र को ये लगेगा कि आप वो लाइव article है, यानी कि वो आप उससे क्वेश्चनिंग कर रहे हैं और उन क्वेश्चंस का वो अपने दिमाग में कहीं ना कहीं जवाब भी दे रहा है, लेकिन उस क्वेश्चन का आप नीचे आंसर देंगे। Suppose that why it is important, नीचे थोड़ा सा आंसर आपने दे दिया, ठीक है। इस तरह इसको क्वेश्चंस में बांटें और हेडिंग्स में बांटें। ये काम करने के बाद जब आपकी बॉडी भी पूरी कंप्लीट हो गई, अगर आपको कहीं पर इमेज डालनी है that should be optimized. Better ये है कि आपकी इमेज हमेशा सेंटर्ड अलाइन हो, ठीक है। सपोज that मैं यहाँ पर कोई इमेज डालूँ और वो इमेज सेंटर्ड अलाइन हो। अगर आप किसी एजेंसी के लिए काम कर रहे हैं तो उस एजेंसी का एक स्टैंडर्ड साइज़ होगा इमेज के लिए, आपने वो स्टैंडर्ड साइज़ को ही फॉलो करना है हमेशा, ठीक है। सपोज that ये अब एक छोटा साइज़ है, मैं इसको एडिट में जाके इसका साइज़ बड़ा भी कर सकता हूँ। ये देखिए ये फुल साइज़ है, अपडेट, इसका फुल मैक्सिमम साइज़ है ही इतना, ठीक है। इसको मैं सेंटर्ड अलाइन करूँ, कोशिश करें अपने article में इसको सेंटर्ड अलाइन करें और साथ साथ देखते भी रहें या प्रीव्यू पे क्लिक करके कि आपका article एक्चुअली दिख कैसा रहा है, ठीक है। तो ये मेरा article अभी दिख रहा है, ये सेंटर्ड अलाइन अभी नहीं हुई है, ठीक है। मैं इसको सेंटर्ड अलाइन यहाँ से कर सकता हूँ, वो रीसेव करूँगा तो सेंटर्ड अलाइन हो जाएगी। अच्छा, अब उसके बाद <clears throat> इमेजेस सोच समझ के इस्तेमाल करें। अपने सारे article में एक तरह की इमेजेस रखें। एक तरह की से मुराद ये है कि उनका साइज़ सिमिलर होना चाहिए, वो सेंटर्ड अलाइन होनी चाहिए। आप अगर किसी एजेंसी में है, वो एजेंसी आपको साइज़ प्रोवाइड करेगी, आप उस साइज़ की इमेजेस को सेंटर्ड अलाइन रखें ताकि एक सिमेट्री नज़र आए आपके article में। एंड पर आपने क्या करना है, कॉल टू एक्शन ऐड करनी है अपनी कंक्लूजन में। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने कंक्लूजन लाजमी देनी है, conclusion is must. Okay, spelling गलत हो गया मुझसे स्पेलिंग। अच्छा, अब आपने कंक्लूजन लाजमी देनी है और कंक्लूजन के अंदर भी आपने call to action, call to action add करने हैं। Call to action more than one action हो सकता है ना। Suppose that if you like my article please hit the like button, okay. जैसे अब अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक बटन भी, सब्सक्राइब भी करें और न्यू राइटर्स को भी इसका बताएं। अच्छा, अब क्या होगा, कॉल टू एक्शन में आपने लाइक करवाएं यूज़र से, यूज़र से मांगेंगे आप तो वो आपको देगा। प्लीज़ कमेंट हेयर, या मेरा इस article के बारे में ये ख्याल है, आपका क्या ख्याल है नीचे बताएं, या मेरा इस प्रोडक्ट के बारे में ये ख्याल है, आप कौन सी प्रोडक्ट परचेज करना चाह रहे हैं। मैंने सपोज दस कार्ट्स का या दस मैंने टेबल्स का किया है एक कंपैरिजन, मैं एफिलिएट मार्केटिंग के लिए एक article लिख रहा हूँ और अल्टीमेटली एंड पे जाके मैं उससे पूछूंगा यार मुझे तो टेबल नंबर थ्री बड़ा पसंद है, आपको कौन सा पसंद है, तो वो कमेंट करेगा अल्टीमेटली आपकी website के ऊपर, ठीक है। तो ट्रैफिक कहाँ जाएगी, आपके article के ऊपर। अच्छा, एक और बात, <clears throat> अगर तो आप लिख रहे हैं news article, फिर भी आप उससे अपनी राय लाजमी मांगें। आप क्या कहते हैं, अगर आपने किसी, किसी प्राइम मिनिस्टर का बयान लिखा है, उसको कॉपी किया है या उसकी रिसेंट एक्टिविटीज़ को, तो नीचे बताएं आप क्या, क्या ख्याल है कि इससे कोई फ़र्क पड़ने वाला है, ठीक है। इस तरह की बातें आप ऐड कर सकते हैं। तो that is how ये वो मस्ट हैव्स हैं जो आपको लाजमी तौर पे रखने हैं। और उसके बाद आपको टैग्स जो हैं वो रेलेवेंट टैग्स ऐड करने हैं। टैग्स हैं क्या, सबसे पहले तो ज़हन में ये रखें कि सपोज़ ये जो मैंने लिखा है how to create SEO friendly structure of your article in 2021 Hindi Urdu, ये एक्चुअली टैग है एक मेरा प्राइमरी टैग है ना इसका। तो मैं इस अपने सेकेंडरी टैग्स को यहाँ पर ऐड करूँगा। सेकेंडरी टैग्स बेसिकली वो टैग्स हैं, यूज़र ज़रूरी नहीं कि ये पूरे का पूरा लिख के सर्च ही करेगा, यूज़र भाई अपने हिसाब से लिखेगा। वो लिख दे create SEO friendly structure in 2021, तो ये भी मेरा एक टैग है। मैंने वो सारे डोर्स कवर करने हैं जिससे यूज़र मेरे article पर आ सकता है। रिमेंबर, मैंने वो सारे टैग्स कवर करने हैं जिससे यूज़र मेरे article पर आ सकता है, ताकि गूगल को ज़्यादा से ज़्यादा दरवाजे मिलें आपके article तक पहुंचने के लिए। यार ये टैग भी इंक्लूड है, इसका मतलब है इसके पास ये कंटेंट भी मौजूद है, ये टैग भी मौजूद है, इसका मतलब है इसके पास ये कंटेंट भी मौजूद है। तो ये है वो बेहतरीन तरीका कि आप टैग्स को देखें। अच्छा, अब टैग्स को देखने के लिए भी आपको मैं एक ट्रिक देता हूँ। सपोज that मैं इसको ऐसे उठाऊँ और उठा के गूगल पे फेंक दूँ, ये लीजिए मैंने फेंक दिया। अब ये हैं वो रेलिवेंट टैग्स, ये जो नीचे आ रहे हैं, 10 important 2021 SEO trends, what is SEO, search engine optimization, ये वो रिलेटेड टैग्स हैं, ये आपको आपके गूगल सर्च इंजन से ही मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप अपने गूगल सर्च इंजन से इन टैग्स के की मदद से देख के यहाँ पर टैग्स दे सकते हैं। फिर कैटेगरी तो लाजमी आपको ज़ाहिर बात है सिलेक्ट करनी पड़ेगी, बहुत सारी कैटेगरीज आपको दी गई होंगी, वहाँ से आप कैटेगरी को सिलेक्ट कीजिए। फीचर्ड इमेज जो है आपकी वो अच्छी होनी चाहिए। आपने वो देखा एक फीचर इमेज के ऊपर ना, फीचर इमेज को कैसा रखना है और अच्छा रखना है या नहीं रखना है, इसके ऊपर मैं जल्दी एक वीडियो बनाने जा रहा हूँ कि फीचर इमेज को आप कैसे इतना अमेजिंग रखेंगे, कैसे इतना अमेजिंग बनाएंगे कि यूज़र जो है वो मस्ट क्लिक करेगा आपके article के ऊपर। यार ये पढ़ना है मैंने, बाकी सब छोड़ो, ये article मैं पढ़ने जा रहा हूँ। और ये एक पूरी साइंस है इसके पीछे, इसके ये एक आम सी बात नहीं है, इसके पीछे ह्यूमन कंप्यूटर इंटरेक्शन से रिलेटेड साइंस है पूरी की पूरी, कि वो चीज़ें जो क्वेश्चनेबल्स होती हैं यूजुअली, यूजुअली जो आपका यूज़र होता है वो उसके ऊपर क्लिक करता है। सपोज that notification का साइन जो है ना, ये बड़ा इरिटेट करता है आपको। आप मोबाइल ऑन करते हैं, सबसे पहले क्या देखते हैं, नोटिफिकेशन देखते हैं। तो नोटिफिकेशन का साइन लोग डाल देते हैं अपने इसके फीचर इमेज के ऊपर भी मैं एक पूरी वीडियो दूंगा। अभी अगर यहाँ पर बात करूँगा तो ये वीडियो भी बहुत लंबी हो जाएगी। तो अब ये है हमारे मस्ट हैव्स। फीचर इमेज अच्छी सिलेक्ट करें और फीचर इमेज जो है आपकी रेलिवेंट होनी चाहिए। <clears throat> उसके बाद सॉरी अच्छा उसके बाद अब आपने क्या करना है, इसको सेव एज ड्राफ्ट कीजिए, अपना टाइम लीजिए। अगर आप article 3 दिन में लिख रहे हैं तो 3 दिन तक इसको सेव एज ड्राफ्ट में रखिए, इस पे आएँ, चेंजिंग करें, डाटा एनालिसिस करें और इसके ऊपर डाटा पुट करते हैं, ठीक है। और साथ साथ इसको प्रीव्यू भी करते रहें कि आपका article बेसिकली लग कैसा रहा है। तो अब इसके बाद हम बात करते हैं कि ये तो वो हैं जो मस्ट हैव्स हैं, आपने करने ही करने हैं। ये कहीं पर लिख लीजिए कि आपने Title को एक तो ये एक्सटेंशन और भी बहुत सारी एक्सटेंशन हैं, इससे आपने इसका हेडलाइन स्कोर और SEO स्कोर चेक करने के बाद ही टाइटल में ऐड करना है। आपने इंट्रोडक्शन मस्ट ऐड करना है, ओके। आपने हेडिंग वन एक देनी ही देनी है, आपने हेडिंग टू मल्टीपल देनी है और मल्टीपल हेडिंग वन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और उसके बाद आपने योस्ट की प्लगइन, जिसकी एक पूरी सेपरेट वीडियो है, इसका भी ख्याल रखना है, ठीक है, कि योस्ट की प्लगइन को आपने पूरा इसका ख्याल रखना है। इसके पॉइंट्स होते हैं कि की फ्रेज की लेंथ आपकी छोटी है या ज़्यादा लेंथ ही हो गया है, टेक्स्ट की लेंथ कितनी ऐसी और टाइटल विड्थ, ये आप इसको पढ़ेंगे तो ये मैंने उस वीडियो में भी बताया है, तो ये आपको खुद ही बताता जाएगा कि आप यहाँ से ऐसे करो, यहाँ से ऐसे करो, यहाँ से ऐसे करो और आपका article SEO Friendly बन जाएगा। ओके, अब हम इसके बाद बात करेंगे कि हमारी वेबसाइट्स के ये तो हो गए, ये तो हो गए हमारे article के, सॉरी ये तो हो गए हमारे article के मस्ट हैव्स, कि ये तो भाई आपने काम करने ही करने हैं, कंक्लूजन भी ऐड करनी है और उसमें कॉल ऑफ एक्शन भी पुट करने हैं। इमेजेस हमें हमेशा जो है आपकी वो सेंटर्ड अलाइन होनी चाहिए और कोशिश करें इमेजेस आपकी सिर्फ तब आएँ जब उनकी ज़रूरत हो, यानी कि अगर तो आप किसी चीज़ का कंपैरिजन दे रहे हैं तो फिर आए, अगर कुछ बेच रहे हैं तो फिर आए, अगर कुछ न्यूज़ है तो न्यूज़ की एक इमेज आ जाए, लेकिन तब जब ज़रूरत हो। ज़्यादा इमेजेस और ज़्यादा हाई रिजल्ट, हाई रेजोल्यूशन की इमेजेस जो हैं वो अपलोड होने में टाइम लेंगे और यूज़र को लगेगा कि यार क्या बकवास है, छोड़ो इसको, आगे चलते हैं, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे कि इसके अलावा अगर मैं कोई article लिखने जा रहा हूँ तो मुझे क्या करना है जो अपना स्ट्रक्चर बेस्ट करना है। ये तो थे बेसिक सा स्ट्रक्चर जो मैंने वेबसाइट का बताया है, सॉरी article का बताया है आपको। अब हम बात करेंगे कि भाई हम अपने स्ट्रक्चर में और क्या चेंजिंग करेंगे जो एक टॉप के ऊपर रिजल्ट शो हो रहे होंगे, हम उसके साथ जो है वो कुश्ती करने जा रहे हैं, उसके साथ फाइट करने जा रहे हैं, तो कैसे करेंगे हम वो फाइट। तो अब उस तरफ चलते हैं। तो अब मैं आपको लेके जा रहा हूँ एक कंपैरिजन की तरफ। सपोज that मैं best alternatives to PUBG, best alternative to PUBG पर एक article लिखना चाह रहा हूँ, तो ऑफ कोर्स मैं इसकी हेडिंग स्कोर चेक करूँगा यहाँ से, उसके बाद फिर मैं थोड़ा सा यहाँ पे इंट्रोडक्शन दूंगा और एक स्ट्रक्चर जो मेरा बेसिक स्ट्रक्चर है वो तो वही रहेगा। लेकिन भाई साहब मैं और क्या करने जा रहा हूँ मैं आपको बताता हूँ। मैं इसको एज इट इज़ उठाऊँगा, ये देखें अब उसने मुझे बेसिक स्ट्रक्चर में दिया कि फिफ्टी फोर परसेंट आपकी जो है ना हेडलाइन वो उसकी रीडेबिलिटी वगैरह है और SEO स्कोर भी इसका ट्वेंटी टू परसेंट है, विच इज़ वेरी लेस, इसको ठीक करना पड़ता है बाद में। चले मैं जी देखता हूँ यहाँ पर आकर, ए, ये मैंने डाल दिया अपना, सॉरी हाँ ये डाल दिया बेस्ट अल्टरनेटिव्स टू पबजी। मैं क्या करूँगा, जो टॉप वेबसाइट्स हैं मेरी वो मैं सारी खोल लूँगा। Ten alternative, ten best games, fifteen best game like player unknown battle ground, PUBG, this one, ये मैंने पाँच खोल ली, चार खोल लिए। अब मैं टॉप टेन भी खोल सकता हूँ। जितना ज़्यादा डाटा होगा उतना ज़्यादा डाटा, डाटा एनालिसिस करने में मज़ा आएगा आपको और उतना ज़्यादा आपका article ज़्यादा बूस्ट अप करने के चांसेस हैं, ठीक है। तो आपने ये देखा, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये बात ज़हन में रखें, गूगल के ये सारे रिश्तेदार नहीं हैं, फुफ्फो के बेटे बेटियां नहीं हैं जो उसने इसको फर्स्ट पेज के ऊपर रैंक करवा दिया है। इन सब ने कुछ ना कुछ रखा था अपने article में ऐसा कि गूगल को इनको रैंक करने में आसानी हुई और गूगल ने उठा के इनको फर्स्ट के ऊपर ले आया। तो हम देखते हैं सबसे पहले फर्स्ट वेबसाइट अपलोड हो रही है अभी, अच्छा ये हो गई। तो ये देखिए इसने क्या किया है, इमेज डाली है, ओके, इंट्रोडक्शन डाला है, ओके, हेडिंग वन दी है, ओके, हेडिंग टू दी है, ओके, वीडियो दी है, ठीक है, और डाउनलोड टू प्ले का download download from Google on Google Play का बटन भी दिया है। तो अगर मैं एक टेक्स्ट फाइल खोल लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है, तो एक मैं टेक्स्ट फाइल यहाँ पर खोलता हूँ। अच्छा, ये मैंने कुछ चीज़ें यहाँ पर आपके लिए लिख के रखी हुई थी, वो मैं आपको बता दूँ। आपने जो आपकी आपका टैग है ना, इसके अंदर अपना मेट जो मेटा डिस्क्रिप्शन के अंदर भी अपना टैग यूज़ करना है, और आपने अपनी जो एक, एक आप इंटरनल और एक्सटर्नल लिंक बनाएंगे उसके अंदर भी अपना टैग एक बार, वही टैग जो आपका टाइटल है एक बार रिपीट करना है। मेटा डिस्क्रिप्शन कहाँ होती है, वो यहाँ होती है। देखें योस्ट की प्लगइन अगर आप यूज़ कर रहे हैं ना, या फ्री वाले में भी आता है, तो ये यहाँ पर मेटा डिस्क्रिप्शन होती है, जिसको हम बाद में नीचे से जाके मेटा डिस्क्रिप्शन को हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ये अगर मैं रीडेबिलिटी पे जाऊँ तो यहाँ पे और ये SEO पे जाके मैं अपनी मेटा डिस्क्रिप्शन को यहाँ से डेस्कटॉप रिजल्ट में और S E O, S E O analysis, ये की फ्रेज सिनोनिम और मैं मेटा डिस्क्रिप्शन यहाँ से अपनी चेंज कर सकता हूँ, ठीक है, ये एडिट स्निपेट में जाके तो यहाँ से मैं अपनी मेटा डिस्क्रिप्शन को चेंज कर सकता हूँ। जो आपका टाइटल कीवर्ड होगा ना, उसको मेटा डिस्क्रिप्शन में एक बार कम से कम इस्तेमाल करना है, और आपने उसको एक्सटर्नल लिंक जो बनाते हैं हम, सपोज़ कि किसी और अच्छी वेबसाइट के ऊपर हम आप लोग एक्सटर्नल और इंटरनल से घबराएं नहीं, दो तीन एक्सटर्नल लिंक आ भी जाए ना अगर किसी अथॉरिटी वेबसाइट के अच्छी के तो दें, ठीक है। तो इंटरनल लिंकिंग भी लाजमी कीजिए, उसमें आपके ही प्रीवियस किसी article का, अगर आपका article पहले से कोई मौजूद नहीं है तो आपकी ही वेबसाइट के ऊपर किसी और पड़े article के साथ लिंक कीजिए ताकि लोग आपकी ही वेबसाइट के ऊपर जंप करते रहें, ठीक है। लिंक बनाइए और लिंक पे यहाँ पर यूआरएल दीजिए, और ये जो होगा ना मेरा, सपोज that मैं इसको यहाँ पर कहीं पर एडजस्ट करूँगा दरमियान में और इसको लिंक बनाऊँगा, ठीक है, गूगल को ढूंढने में आसानी होगी। सपोज that मैं यहाँ पर कोई भी लिंक उठा के, ये मैंने लिंक उठाया और यहाँ पे उठा के ये दे दिया, ठीक है, तो मैंने एंटर कर दिया, नहीं जी ये मेरा लिंक बन गया है। गूगल इस पर क्लिक करेगा ना जब ये कोई यूज़र, तो वो डायरेक्टली उस पेज पे जाएगा जिस पर आपका article है जिसका आपने लिंक दिया होगा, ठीक है। योस्ट की जो प्लगइन है ना, ये इंटरनल लिंकिंग आपको प्रोवाइड करती है। इस पर एक प्रॉपर वीडियो बना रहा हूँ, ये देखें ये वाला, इसमें क्या होगा, ये पहले आपके सारे article को पढ़ेगी, अभी मैंने इसको सेटल नहीं किया है, उसके बाद ये आपके article में से आपको इंटरनल लिंकिंग निकाल के दे देगी, ठीक है। तो हम बात कर रहे थे यहाँ पर, अब मैं अगर यहाँ पर टेक्स्ट एडिटर खोल लूँ, दोबारा से किधर गया, भाग गया, दोबारा से यहाँ पर मैं अगर टेक्स्ट एडिटर खोल लूँ, ठीक है, तो यहाँ पर मैं देखता हूँ कि जो पहले नंबर पर वेबसाइट आई थी उसका नाम था एंड्रॉयड अथॉरिटी, ठीक है, और उसने क्या क्या ऐड किया, इंट्रो ऐड किया और उसने बटन दिया था डाउनलोड के लिए और उसने वीडियो दी थी। सपोज़ मैं आपको फटाफट करके ये दिखा रहा हूँ। दूसरे नंबर पे आने वाली वेबसाइट ने क्या दिया है, बटन दिया है, इंट्रो दी, वीडियो दी, प्रोज कॉन्स भी दिए हैं। लें जनाब, आपको समझ आ रही होगी, प्रोज कॉन्स भी दिए हैं दूसरे नंबर की वेबसाइट ने। एंड्रॉयड अथॉरिटी को यहाँ से रिमूव कीजिए। अच्छा, अब थर्ड नंबर वाली वेबसाइट ने क्या किया, ये, हम्म, ये गैजेट्स हैं, अच्छा ये न्यूज़ है, इसको छोड़िए फ़िलहाल। ये उससे रिलेटेड जो कुछ भी टैग में आया ना 360 में वो दिखा रहा है। चलें, अब ये दो वेबसाइट्स का डाटा आया मेरे पास, तो मैं दो वेबसाइट्स के डाटा की यहाँ पे बात करता हूँ। तो देखिए ये मेरे पास एक स्ट्रक्चर क्या बना कि भैया जो पहले नंबर की वेबसाइट है ना वो ये तीन चीज़ें दे रही है, दूसरे नंबर की वेबसाइट ये तीन के साथ ये चौथी चीज़ भी दे रही है, फोर्थ आइटम भी दे रही है। तो मुझे अपना स्ट्रक्चर ऐसा बनाना है जो मिल्क शेक होगा, ठीक है, जिसमें इंट्रो भी हो, बटन भी हो, वीडियो भी हो और प्रोज एंड कॉन्स भी हो, ताकि गूगल को लगे ओ भैया इधर उधर ना भटको, सीधा उस वेबसाइट पे जाओ जिसके पास सारा कुछ अवेलेबल है, ठीक है। तो ये है वो टेक्निक जिससे आपका article 100%, बाकी तो सारा काम अल्लाह के हाथ में है, लेकिन आपका article ऊपर जाने के चांसेस इंक्रीज़ कर जाते हैं, ठीक है। ये 100% जो है वो ऐसे ही है ना कि अगर आपने सारी चीज़ें गूगल को दी हैं तो there are more chances कि आपका article बूस्टअप कर जाएगा। तो अगर आपके एक, एक ही article से गूगल को सब कुछ मिल गया तो भाई इधर उधर क्या क्यों जाएगा, इधर उधर क्यों जलील होगा दूसरी वेबसाइट्स पे, वो डायरेक्ट आपकी वेबसाइट के ऊपर ही जाएगा और उसको सारा कुछ वहीं से मिलने वाला है। तो ये है आपका article सेट करने का तरीका। वो मस्ट हैव्स के बाद इस तरह का स्ट्रक्चर लाजमी डिज़ाइन करें, इस स्ट्रक्चर को रखें जाके अपने article वाले जहाँ पे आप लिख रहे हैं वहाँ पर, या नीचे टेक्स्ट की फाइल में, और, अ, सपोज मैं यहाँ पे रखता हूँ, ठीक है, और इसको फॉलो करें। क्या मैंने इंट्रो डाला, क्या मैंने बटन डाला, क्या मैंने वीडियो डाली, क्या मैंने प्रोज एंड कॉन्स डाले। ये तो हो गया कंपैरिजन किसी भी गेम का। अगर आप किसी न्यूज़ का करना चाह रहे हैं ना, न्यूज़ का देख लें, football news, news England clubs, ठीक है, तो आपको फील हो जाएगा कि जो दुनिया के टॉप 5 वेबसाइट, ये जो दुनिया के टॉप 5 वेबसाइट्स हैं उनके आपने ऐसे ही निकालने हैं। ये news now dot co dot U K, news now you C का आ गया, ठीक है, लेटेस्ट न्यूज़, ठीक है, आप उनके निकालिए और देखिए कि इन्होंने न्यूज़ को किस तरह से, सपोज़ ये देखिए कि ये न्यूज़ नाउ का article है, खुल रहा है, इन्होंने क्या किया क्या एक्चुअली, ठीक है। तो यहाँ से देखते हैं, इतना पार्ट इंट्रोडक्शन, इस वाले पार्ट में इमेज, फिर ये आ गया उन, ये देखिए अब ये क्या है, ये उनके ही किसी और article के इंटरनल लिंक्स, ठीक है, इमेज, सेंटर्ड अलाइन, और ये लेटेस्ट नो, वही जो कॉल टू एक्शन मैंने आपको बताया था उन्होंने डाला हुआ था। और अच्छा अब ये news article है तो ये छोटा ही होता है, news article कितना लंबा होगा भाई, news article छोटे ही होते हैं, ठीक है। तो ये वो चीज़ें हैं बेसिकली जिनका आपको ख्याल रखना है, लाजमी रखना है, इनका ख्याल रखिए, आपका article ऊपर जाने के चांसेस ज़्यादा होंगे, ठीक है। तो what we have cover up in today's video, we have check that हमारा मस्ट हैव्स क्या होने चाहिए। मैं मस्ट हैव्स को यहाँ पर लिखता हूँ। हमारे मस्ट हैव्स में हमारा टाइटल, हमारा इंट्रोडक्शन, आप में कुछ मिस्टर परफेक्शनिस्ट होंगे, वो लाजमी मेरे स्पेलिंग्स के ऊपर बात करेंगे, भाई ये ऐसे ही हैं, क्या कर सकते हैं हम। इंट्रोडक्शन, उसके बाद हेडिंग वन, उसके बाद हेडिंग टू, उसके बाद आपने कंक्लूजन एट द एंड, ये मस्ट हैव्स की बात हो रही है, और call to action tags and tags के बाद आपने क्या ऐड करना है, फीचर इमेज एंड कैटेगरी। तो वो तो ये तो वो बात है ऑफ कोर्स आप करेंगे, ठीक है। ये चीज़ें आपने ऐड करनी है और इसको मैं यहाँ से एक लिस्ट बना देता हूँ। ये, ये देखिए, ये हो गया हमारी मस्ट हैव की लिस्ट। अब वो चीज़ें जो मेरे मस्ट हैव्स नहीं हैं लेकिन मुझे लिखने चाहिए, मुझे वो है डाटा एनालिसिस। एनालिसिस करना है मैंने, वो कैसे करना है, जिस न्यूज़, जो न्यूज़ मैं लिख रहा हूँ उस न्यूज़ या जो चीज़ भी मैं लिख रहा हूँ, जिस चीज़ पे article लिख रहा हूँ, बेस्ट पेंट्स के ऊपर article लिख रहा हूँ, तो मुझे पहले टॉप के रिजल्ट्स गूगल के चेक करने हैं। वो टॉप के रिजल्ट्स उठाने के बाद उनके सब के स्ट्रक्चर देखने हैं और अपना स्ट्रक्चर एक मिल्क शेक बना के रख लेना है जिसके अंदर उन सब की कोई ना कोई चीज़ मौजूद हो ताकि मेरे ऊपर जाने के चांसेस ज़्यादा हों। अच्छा, अब इसके ऊपर डिटेल वीडियोस भी आपको मिलेंगी। मेटा डिस्क्रिप्शन जिसकी मैं बात कर रहा था ना, ये वाली, इसके ऊपर मैं एक डिटेल वीडियो डिज़ाइन कर रहा हूँ। इसके ऊपर मेटा डिस्क्रिप्शन कैसे इतनी मज़े की होनी चाहिए जो कंफर्म हो जाए कि भाई यूज़र डायरेक्ट आपकी वेबसाइट को क्लिक करेगा कि मैंने यही पढ़ना है और कहीं नहीं जाना मैंने, ठीक है। <clears throat> तो अब ये हम बात यहाँ पर कर रहे हैं। इसके बाद अच्छा, इसके बाद फिर जो है वो स्ट्रक्चर्स को कैसे बेटर करना है, आइडियाज़ कैसे बिल्डअप करने हैं और लिखने के लिए कंटेंट कहाँ से उठाना है, इसके ऊपर भी मैं रिसेंटली वीडियोस लेके आ रहा हूँ। आपको करना क्या है, बस एक तो अप्रिसिएशन के लिए इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ठीक है, ताकि मैं इसके ऊपर वीडियोस बनाता रहूँ, ताकि मैं अपने जो एकेडमिक करियर की सारी की सारी चीज़ें हैं वो उठा के यहाँ पर ला के आपको बताऊँ कि भाई ह्यूमन कंप्यूटर इंटरेक्शन के अकॉर्डिंगली कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जिससे आपका article पढ़े जाने के चांसेस ज़्यादा हैं, आपका पोर्टफोलियो एज ए राइटर कैसे बिल्ड होगा और फिर वो उसमें आप तबाही कैसे मचाएंगे, अपने आपके रेट्स कैसे ऊपर जाएंगे, आप जॉब कैसे गेन करेंगे, आप वेबसाइट्स को ईमेल्स कैसे करेंगे भाई हमें जॉब चाहिए, आप कैसे इंटर्नशिप्स करेंगे, ये सारा कुछ मैं इसमें बारी बारी वीडियोस लेके आता रहूँगा। अच्छा, तो डाटा एनालिसिस करने के बाद आपको एक मिल्क शेक स्ट्रक्चर बनाना है। लें जी, मैंने एक टर्म दे दी है मिल्क शेक स्ट्रक्चर की, एक मिल्क शेक स्ट्रक्चर बना लें आप, ठीक है, और उसके अंदर जो है वो सारा कुछ ऐड करें और अल्टीमेटली फाइनल काम, इसको मस्ट अपना article ख़ुद भी पढ़ना है। पेपर सबमिट करने से पहले भी तो पढ़ा करते थे ना यार, article सबमिट करने से पहले भी पढ़ें। अगर आप ये सारे के सारे काम कर लेंगे तो अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह यहाँ पर बहुत सारे चांसेस बन जाएंगे कि आपका article टॉप के रिजल्ट्स में आएगा। और जब टॉप में आ गया तो फिर भाई कोई नहीं रोक सकता, मतलब फिर कोई ऐसा नहीं होगा कि आप टॉप रिजल्ट में आ रहे हैं और आपको कोई क्लिक करे ही ना, ये तो ना होने के बराबर चांसेस हैं। तो this was all from today's video. अगर कोई क्वेश्चन है वो कमेंट्स में भी करें, ठीक है। अपने बाद में आने वाले इंटर्नशिप करने वालों के लिए, राइटर्स के लिए गुड फुटपाथ छोड़ें आप, ठीक है। तो उन्हें बताइए कि इस वीडियो में ये चीज़ें मौजूद हैं। तो मज़ीद जो चीज़ें होंगी वो कमेंट्स में आप बता सकते हैं, हम उनको भी कवर अप करेंगे नेक्स्ट वीडियोस के अंदर। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए इसलिए मैंने कोशिश की छोटी वीडियो रखते हुए आपको इन सारी चीज़ों के बारे में हाउ नाउ दे दूँ। Thank you very much.